नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, Monday को बाजार गिरेगा इस प्रकार की वीडियो मैं अपने चैनल पे बजा चुका हूं एंड आपने सुन लिया होगा, डाउ फ्यूचर सबने देख ली होंगे, नैस्डैक इंडेक्स भी देख ली होगी एंड एसजीएक्स निफ्टी भी देख ली होगी, डेफिनेटली देख ली होगी। मार्केट के खिलाड़ी हो भाई, सब कुछ देखते हो। लेकिन इस गिरावट में आपको पैसा कैसे बनाना है ये सोचा क्या आपने अभी तक? शायद नहीं सोचा होगा, शायद डर रहे होगे कि भाई पोजीशन काटनी है, डेफिनेटली डर रहे होगे। लेकिन पैसा कौन बनाता है इस बाजार में? पैसा तो वही बनाता है जो फियर में खरीदता है, और फियर में जो खरीदेगा वो पैसा बनाएगा, ज्यादा बनाएगा, जल्दी बनाएगा। जो फोमो में खरीदेगा वो तो भैया शॉर्ट टर्म में बनाएगा और कब नुकसान में बदल जाएगा पता नहीं चलेगा। ये हालांकि थोड़ा राइमिंग सा हो रहा है, बट मेरी ऐसी कोई स्क्रिप्ट नहीं है। अभी मैं आपके साथ ऐसे कुछ स्टॉक शेयर करूंगा जो आपको खरीदने चाहिए गिरावट में, एंड ये केवल Monday के लिए नहीं है, ये आपकी स्टॉक मार्केट की जर्नी के लिए है। यानी आप जब तक बाजार में रह सकते हो तब तक इन्हें खरीद सकते हो। ये blue chip, large cap and कहीं ना कहीं बहुत ही स्ट्रॉन्ग काउंटर्स हैं। तो चलिए मैं आप सभी के साथ एक एक करके शेयर करता हूं एंड सारे मार्केट लीडर हैं अपने अपने फील्ड के। चलिए सबसे पहले मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा एक फार्मा काउंटर जो कि अच्छी खासी करेक्शन में ऑलरेडी मिल रहा है एंड फार्मा Stocks अभी तक रैली देते हुए नहीं दिखे हैं, बट अभी करेक्शन अच्छी है। तो पहला स्टॉक मेरा फार्मा से है जो मैं काफी बार आपको रिकमेंड भी कर चुका हूं। स्टॉक का नाम है डिवीज लेबोरेटरीज। दोस्तों ये एक एपीआई के कारोबार की कंपनी है एंड ये लगभग लगभग 95 कंट्रीज में है एंड 14,000 से ज़्यादा इसके एम्प्लॉयज़ हैं। ये स्टॉक मुझे लगता है जिन लेवल्स पे है वहाँ SIP के लिए बेस्ट है। जितना खरीद सकते हैं कम है, हर महीने SIP करें बेस्ट है, एक बार में निवेश करना चाहें बेस्ट है। ये स्टॉक का रिटर्न देखेंगे तो बहुत तगड़ा है एंड मुझे लगता है ये पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाने वाली कंपनी है। डेफिनेटली आप यहाँ पे खरीदारी करके चल सकते हैं। पहला स्टॉक डिवीज लैब। दूसरे स्टॉक की तरफ चलते हैं जिसपे सब लोग बियरिश हैं इस टाइम। मार्क मैं शेयर पे तो छोड़िए, पूरे सेक्टर पे बियरिश हैं। एंड जैक्सन होल की मीटिंग के बाद काफी सारे लोग और ज्यादा नेगेटिव हो गए होंगे शायद। स्टॉक का नाम है, पहले सेक्टर का नाम बताता हूँ, IT sector है। स्टॉक का नाम है टीसीएस। हमेशा इन्फोसिस को देता हूं, आज टीसीएस को दे रहा हूं। अगर आपके पास इन्फोसिस है then that is very good. TCS की बात करूं, मार्केट लीडर है, 12 लाख करोड़ की कंपनी है, लगभग लगभग जो कैप, मार्केट कैप रखती है, 30 के पीई पे मिलती है, 12 के प्राइस टू बुक पे मिलती है and return on equity, return on capital employ बहुत ही शानदार है। ज़्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है। टाटा ग्रुप की लीडर कंपनी है कहीं ना कहीं एंड मुझे लगता है ये तो भैया हीरा है, जितना संभाल के रखोगे उतना बड़ा पैसा बना के देगा आपको। सिंपल सी बात है, हीरे की चमक कभी खत्म नहीं होती है। हाँ, कभी कभार उसकी छाया पड़ जाती है लेकिन वो अपनी रोशनी फिर भी। मेरे हिसाब से ये स्टॉक आपको होल्ड करना चाहिए, खरीदना चाहिए, एवरेज करना चाहिए।
पैंतालीस सौ रुपये पे कंपनी ने खुद बायबैक करा था, आपको याद हो तो। एंड ये डेफिनेटली आने वाले 18 से 24 महीने में पैंतालीस सौ का भाव तोड़ेगा, ऊपर जाएगा। तो मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत अच्छा विकल्प है TCS, Tata consultancy services limited. Third stock की तरफ चलते हैं। बजाज ग्रुप का एक स्टॉक है बजाज फिनसर्व, जो कि बजाज फाइनेंस की भी कहीं ना कहीं होल्डिंग कंपनी है। और स्टॉक का बात करें तो कंपनी ने स्प्लिट और बोनस दोनों अनाउंस कर दिया है। रिकॉर्ड डेट आना बाकी है। एक शेयर के 10 शेयर हो जाएंगे, 16,000 वाला 1600 पे आ जाएगा एंड सबके लिए अफोर्डेबल बन जाएगा। SIP करना आसान हो जाएगी। मुझे लगता है ये स्टॉक आपको होल्ड करना चाहिए बहुत लंबे समय के लिए, जितना ज़्यादा समय दे सकते हैं। डेफिनेटली दोबारा ये 26,000 पे आएगा मेरे हिसाब से, 16,000 पे, सॉरी 1600 से। स्टॉक लगभग 6 टाइम की प्राइस टू बुक वैल्यू पे ट्रेड करता है। इसकी अगर रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो 12% है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 11% है। पच्चीस सौ तीस रुपए की बुक वैल्यू पर शेयर है। स्टॉक तेजी से ग्रोथ करता हुआ दिख रहा है, कहीं ना कहीं बहुत ही तगड़ा स्टॉक है। तो ये स्टॉक मेरी तरफ से आपके लिए होगा थर्ड पिक। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। यहाँ पे बात करूंगा मैं आप सभी के लिए एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो काफी तेजी से ग्रो होता हुआ दिख रहा है, ग्रोथ स्टॉक है एंड ये राधाकिशन दमानी जी की एक कंपनी। अब आप सभी समझ ही गए होंगे, स्टॉक का नाम है एवेन्यू सुपर मार्ट, जिसको आप डी मार्ट के नाम से भी जानते हैं। वैल्यूएशन वाइज काफ़ी महंगा है, लगभग 20 टाइम्स की प्राइस टू इक्विटी पे, प्राइस टू बुक वैल्यू पे ट्रेड करता है। लेकिन इसका पैट देखेंगे तो काफ़ी तेजी से बढ़ता हुआ दिखा है आपको। 10 साल पहले 60 करोड़ का प्रॉफिट कर रही थी कंपनी, वो आज 1600 करोड़ का प्रॉफिट कर रही है, यानी 30 गुना ऑलमोस्ट। तो ये मेरे हिसाब से एक पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाना चाहिए। ये मुझे लगता है अगर आने वाले 3-4 साल में 4 डिजिट में भी आ जाए स्टॉक तो कोई बड़ी बात नहीं है। अभी ये स्टॉक आपको अराउंड अराउंड, मैं इस स्टॉक को लगभग तीन हज़ार बत्तीस सौ से रिकमेंड कर रहा हूँ। अभी 4400 पे ये 10,000 का कैंडिडेट है। इजीली आप बने रहिए इस स्टॉक में, हर डिप पे खरीदारी करने की कोशिश करें। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक फोर्थ पिक होगी। अब बात करते हैं भैया, मार्केट गिरेगी तो एक तो चीज गिरनी गिरनी है, वो है बैंक्स, एंड बैंक्स गिरेंगे तो खरीदने का मौका। यहाँ मैं आप सभी के साथ दो शेयर शेयर करूंगा बैंक से, एक पीएसयू और एक प्राइवेट सेक्टर। अब मैं आपके साथ पहले शेयर करता हूं प्राइवेट में मुझे दो कैंडिडेट काफ़ी पसंद हैं इस समय। आईसीआईसीआई तो मेरा बहुत पहले से फेवरेट चल रहा है एंड कोटक बैंक को भी मैं कहूँगा आपको ऐड करने के मौके ढूंढने चाहिए। एंड सेकंड ऑप्शन मेरी तरफ से जो रहेगा वो फेडरल बैंक है, जो मुझे लगता है काफ़ी अच्छे लेवल्स पे आया है। बट यहाँ पे आपको मैं ज़्यादा राय नहीं दूंगा, मेरी प्रेफर्ड पिक रहेंगी कोटक एंड आईसीआईसीआई। अगर आप फेडरल में हो तो बने रहिए, नहीं हो तो वो भी आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है, बट लंबे समय के लिए नहीं, शॉर्ट टर्म के लिए, यानी कि 3 से 6 महीने में आपको 95 टू 99 का एसएल रखिए, जहां तक आए तो गिरावट में खरीदिए एंड 120-30 तक स्टॉक इजीली आपको आता हुआ दिख सकता है। पहले मैं इसका भाव देख लूँ, क्योंकि मैंने जब बात करी थी तो 180 पे, अब 114 हो गया स्टॉक, तो ये 125 130 तक आ सकता है। तो ये होगी मेरी वीडियो, होप आप लोगों को समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.